गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों।
बच्चों एक्सरसाइज 6.4 से क्वेश्चन नंबर थर्ड ले रहे हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा है? A M is a median of triangle A B C. A M median है तो मीडियन का क्या मीनिंग होता है? जो वर्टेक्स से अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन करती है मीडियन। तो ये एम इस बी सी का मिड पॉइंट हुआ, तो बी एम और ये सी एम दोनों आपस में इक्वल होगा बच्चों, ठीक है, यानी ये और ये पार्ट दोनों इक्वल हुआ। अब आपको क्या प्रूव करना है कि A B plus B C plus C A, A B B C और सी ए, इस ट्राइंगल की तीनों साइड्स का जो सम है वो बड़ा है किससे? ए एम से। ये ए एम के डबल से बड़ा है, इसके दुगने से भी बड़ा है ये। तो ये कैसे प्रूव करेंगे? तो इसके लिए हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है बच्चों कि किसी भी ट्राइंगल में दो भुजाओं का सम तीसरी भुजा से ज़्यादा होता है। जैसे अगर इन दोनों को जोड़ते हैं, थ्री प्लस फाइव तो एट हुआ, एट फोर से ज़्यादा होगा, थ्री प्लस फोर सेवन हुआ, सेवन फाइव से ज़्यादा होगा, फाइव प्लस फोर कितना हुआ, नाइन, नाइन थ्री से। यानी कोई भी दो भुजाओं का जोड़ तीसरी से हमेशा ज़्यादा होता है। ये इस किसी भी ट्राइंगल के लिए कंपलसरी है, यानी ये प्रॉपर्टी है कि कोई भी त्रिभुज होगा तो उसकी दो भुजाओं का जोड़ हमेशा तीसरे से ज़्यादा होगा बच्चों। तो इसी प्रॉपर्टी का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर। तो बच्चों हमने ट्राइंगल लिया है ए बी एम, इसमें दो ट्राइंगल बन गए बच्चों। तो अभी ये इस वाले ट्राइंगल को ले रहा हूँ A B M, A B M triangle में। तो ए बी एम में क्या होगा, ये दो भुजाएँ हमने ले ली ए बी और बी एम, इसका सम किससे ज़्यादा होगा, ए एम से ज़्यादा होगा। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, this implies A B plus B M, ये किससे ज़्यादा होगा, बड़ा होगा बच्चों ए एम से। किसी भी त्रिभुज की दो भुजाओं का जोड़ तीसरी भुजा से हमेशा बड़ा होता है। इसी प्रकार से अभी ट्राइंगल ले लिया, इन ट्राइंगल, अब सेकंड ले रहे हैं, इन ट्राइंगल ए एम सी, ये वाला ट्राइंगल लिया, तो इसमें भी ये भुजा ए सी प्लस सी एम, इन दोनों का जोड़ ए एम से ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा बच्चों, इन ट्राइंगल ए सी एम में ए सी भुजा प्लस कौन सी भुजा, ए सी प्लस ये एम सी या सी एम है ना, इन दोनों का जोड़ ए एम से बड़ा हुआ बच्चों।
नंबर सेकेंड। तो ये भी इससे बड़ा है, ये भी इससे बड़ा है। अगर हम जोड़ेंगे तो ये दोनों का जोड़ भी इन दोनों के जोड़ से बड़ा होगा, क्योंकि ये एग्जाम्पल के लिए देखिए, जैसे फाइव बड़ा है टू से, है ना, फोर बड़ा है थ्री से, तो अगर मैं इधर का और इधर का सम करता हूँ तो ये कितना आता है, टू और थ्री फाइव आएगा बच्चों, और ये बड़ा होगा किससे, फाइव और फोर नाइन से। यानी दो संख्याएँ अगर किन्हीं दो संख्याओं से बड़ी है तो उनका सम भी बड़ा होता है उन संख्याओं से। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इन ये बड़ा है और ये दोनों का सम जो है इनसे बड़ा है, तो इन दोनों को अगर ऐड कर देंगे तो इनके सम से बड़ा हो जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एडिंग, है ना, एडिंग वन प्लस टू, यानी वन प्लस टू कर रहे हैं, एक और दो को ऐड किया हमने। तो देखो ऐड किया तो ये इधर से जुड़ेगा, तो हमने पहले ऊपर वाला लिख लिया ए बी, क्या लिखा देखिए यहाँ से, A B plus B M, है ना, इसमें ये वाला जोड़ा प्लस क्या जोड़ा, इसको पहले लिख लेते हैं, है ना, एम एम सी को मैंने पहले लिख लिया, M C plus A C, ये दोनों का सम जो है इसका और इसका सम किससे बड़ा होगा, A M plus A M, ठीक है। यानी ये और ये दोनों हमने पास में लिख लिए, इन दोनों को पास में लिखकर ऐड कर दिया। तो देखो बच्चों हमको ए बी मिल गया है यहाँ से, और इसको देखो मैंने इसको पास में इसलिए लिखा B M plus M C. तो इस ट्राइंगल में देखो B M plus M C, यानी ये पूरी लाइन मिलके क्या बनाती है, बी एम और एम सी मिलके बी सी बनाती है। तो मैंने इसको लिख दिया B M plus M C को क्या लिखा, बी सी, और ये क्या बचा था, ए सी, और ये बड़ा किससे हुआ, ए एम और ए एम कितनी बार हो गया, दो बार, तो इसको टू ए एम लिख सकते हैं। तो ये क्या आ गया हमारा, जो हमको प्रूव करना था, क्या प्रूव करना था, A B plus B C plus A C greater than two A M. तो यही हम यहाँ पर लिया है, क्या लिया है, A B plus B C plus A C greater than two M. तो क्या किया बच्चों हमने, हमने यहाँ पर क्या करा, ए बी एम एक ट्राइंगल लिया और ए सी एम दूसरा ट्राइंगल लिया, है ना। और हम ये जानते हैं कि किसी भी भुजा, किसी भी ट्राइंगल की दो भुजाओं का सम तीसरी भुजा से बड़ा होता है। तो इन दोनों भुजाओं का सम ए एम से बड़ा हुआ, इन दोनों भुजाओं का सम ए एम से बड़ा हुआ, और इनको ऐड कर दिया हमने, हमारा आंसर आ गया बच्चों। तो यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट होता है बच्चों। Okay, thank you, have a nice. बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर ले रहे हैं।
एक्सरसाइज 6.4 चल रही है हमारी। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा है, A B C D is a quadrilateral. आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है और आपको प्रूव करना है A B, B C, C D और डी ए, यानी ये चारों भुजाएँ A B, B C, C D और डी ए, इन चारों भुजाओं का जो सम है, यानी इनको चारों को ऐड कर दिया तो जो इनका जो ऐड करने पर जो रिजल्ट आ रहा है वो बड़ा है किससे, इनके दोनों डायगोनल से। ए सी और बी डी को अगर जोड़ते हैं और इन चारों भुजाओं को जोड़ते हैं तो इन चारों भुजाओं का सम इन दोनों के सम से ज़्यादा है, ये प्रूव करना। तो देखो बच्चों, ये आप कभी दूसरी बुक्स हो या कहीं गाइड वगैरह में देखेंगे तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है, बच्चे है ना घबराने लगते हैं। तो आपको मैं एक आइडिया देता हूँ, जब भी इस प्रकार के सवाल आते हैं तो इनको सिंबॉलिक फॉर्म में चेंज कर लिया करो, इनको नाम दे दिया करो। तो हमने क्या करा, ए बी, बी सी और सी डी को नाम दे दिया। ए बी को एक्स ले लिया हमने, बी सी को वाई, सी डी को जेड और डी ए को डब्ल्यू ले लिया। तो इससे हम हल करेंगे तो हमारे लिए आसानी रहेगी। कैसे आसानी रहेगी, अब देखिए हमने ट्राइंगल लिया, ए बी सी ट्राइंगल ले रहे हैं, है ना। और ट्राइंगल में प्रॉपर्टी हम जानते हैं, the sum of any two side is greater than the third side. ये अभी मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन में समझा चुका हूँ। तो कोई भी दो भुजाओं का सम तीसरी भुजा से ज़्यादा होता है। तो हमने ट्राइंगल लिया A B C, A B C triangle लिया। तो ए बी सी में दो भुजाओं का सम यानी एक्स प्लस वाई, तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई का सम, इन दोनों का सम, ये ट्राइंगल है बच्चों, ये अभी ट्राइंगल इसकी बात हो रही, कौन सी, ए बी सी ट्राइंगल की बात हो रही है, ये बीच में भी लाइन नहीं है मान लो। तो इन दोनों साइड का सम इस तीसरी साइड ए सी से बड़ा होगा, तो ये बड़ा हुआ ए सी से, इसको नंबर एक दे दिया हमने। ठीक है बच्चों, अब इसी प्रकार से अब मैं ट्राइंगल ले रहा हूँ बी सी डी। अब क्या लिया, इन ट्राइंगल बी सी डी, ये ट्राइंगल लिया मैंने, कौन सा बच्चों, बी सी डी, है ना। तो बी सी डी में साइड कौन सी है, वाई और जेड। वाई और जेड किससे बड़ा होगा बच्चों, इससे बड़ा होगा, बी डी से। तो हमने लिखा वाई प्लस जेड बड़ा होगा किससे, ये बी डी से, नंबर दो। ठीक है बच्चों, फिर मैंने ट्राइंगल लिया ए सी डी, कौन सा वाला, देखो पहले पहले ट्राइंगल कौन सा लिया था, ए ये वाला लिया, फिर ये वाला लिया, अब ये वाला ट्राइंगल ले रहा हूँ, कौन सा, ए सी डी। तो यहाँ पर मैंने लिखा in triangle In triangle A C D ठीक है बच्चा? ए सी डी ट्राइंगल देखते हैं। ए सी डी में इन दोनों का सम किससे ज़्यादा होगा? इससे ए सी से। तो किस किस का सम बुझाएँ? W plus Z W और जेड का सम किससे ज़्यादा होगा? ए सी से। ये नंबर थर्ड आ गया। देखो, बहुत आसान हो जाएगा आपको, समझने में भी आसानी रहेगी। अब एक ट्राइंगल और बचा ये वाला डब्ल्यू और एक्स साइड वाला। कौन सा लिखेंगे? ए डी बी तो इस ट्राइंगल को नाम लिख दिया in triangle A D B A D B triangle में क्या होगा? इन दोनों का सम किस किस का? डब्ल्यू प्लस एक्स इन दोनों का सम किसके से बड़ा हुआ? बी डी से। इसको डी बी भी बोल सकते हो और बी डी भी बोल सकते हो बच्चों, है ना? तो ये बड़ा हुआ बी डी से नंबर फोर। तो ये एक, दो, तीन, चार चार ट्राइंगल बन गए हमारे लिए मतलब एक ट्राइंगल, फिर दूसरा ट्राइंगल, फिर तीसरा ट्राइंगल, फिर चौथा चारों ट्राइंगल में ये वाली प्रॉपर्टी लगा दी कौन सी? कि दो भुजाओं का सम तीसरी भुजा से बड़ा होता है। अब हम इनको ऐड कर रहे हैं। ऐड कर रहे हैं इन सबको ऐड कर दिया। किसको? Adding one two three and four. इन सबको ऐड कर लिया हमने वन टू थ्री फोर को। ठीक है? इन, इनको ऐड कर दिया, यानी first second one two three दे दो या फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फोर दे देना, मैंने वन टू थ्री लिख दिया यहाँ पर। यानी इन चारों को ऐड कर रहे हैं हम। तो देखो बच्चों, यहाँ पर इसको ऐड करेंगे तो x कितनी बार है? दो बार। X plus x तो ये हो गया टू एक्स। इनको भी ऐड करा तो y कितनी बार आ रहा है इसमें? वन टू तो टू वाई। इसमें w कितनी बार आ रहा है? दो बार। और z कितनी बार आ रहा है? दो बार। यानी सब दो दो बार आ रहे तो हमने ऐसा लिख दिया two x plus two y plus two z plus two w. और इन सब का सम अभी इससे पहले मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया था कि ये देखिए, मैंने आपको बताया था कि फाइव अगर टू से बड़ा है, फोर थ्री से बड़ा है, ये जानते हैं हम फाइव बड़ा होता है टू से, फोर थ्री से बड़ा होता है, तो ये दोनों बड़े बड़े और छोटे छोटे को जोड़ा तो बड़े फाइव और फोर को जोड़ा तो नाइन हुआ और टू और थ्री को ऐड किया तो फाइव हुआ, तो नाइन फाइव से बड़ा हुआ ना, यानी ग्रेटर संख्याओं का सम करेंगे तो जो स्मॉलर संख्या है उनके सम से ग्रेटर ही आएगा, ठीक है। तो इसी प्रॉपर्टी का यूज़ करते हुए हमने यहाँ पर इन सबको जो बड़ी संख्या आई थी, यानी जो साइड बड़ी थी उनका सम किया और जो छोटी साइड है उनका सम किया, तो बड़ी साइड का सम ज़्यादा होगा किससे? इन छोटी साइड। तो छोटी में देखो ए सी दो बार है तो टू ए सी लिखा बच्चों, बी डी कितनी बार है? दो बार है तो टू बी डी लिखा हमने।
आया समझे? ए सी दो बार है बच्चों और बी डी दो बार है, दोनों को हमने। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे बच्चों, यहाँ पर सब में टू है, तो अगर मैं टू से टू कॉमन ले लेता हूँ दोनों में से, तो क्या मिलेगा हमको? X plus Y plus W plus Z, ये बड़ा है, इसमें से भी टू कॉमन ले लिया, ए सी प्लस बी डी, है ना। अब टू बाहर निकाल लिया इधर से इधर, और टू से दोनों में मैंने भाग दे दिया। अगर यहाँ भी टू से डिवाइड करूँगा, इधर भी टू से डिवाइड करूँगा, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो टू से दोनों तरफ डिवाइड किया मैंने, तो क्या मिल गया हमको बच्चों? यहाँ से देखिए मैं डिवाइड कर देता हूँ टू यहाँ पर भी टू, है ना। तो ये आपने इक्वेशन में पढ़ा है, ये कैंसिल हो गया। तो दिस इम्प्लाइज क्या मिलेगा बच्चों हमको? X plus Y plus plus W plus Z greater than क्या आ गया? A C plus B D. ठीक है बच्चों, अब ये हमारा आंसर आ गया है। कैसे आ गया, इधर देखिए। अब हमको क्या लाना था बच्चों? इन चारों भुजाओं का सम इन दोनों भुजाओं के सम से, यानी डायगोनल के सम से ज़्यादा लाना था। चारों भुजाओं को नाम दिया था, ए बी को एक्स, बी सी को वाई, सी डी को जेड और ए डी को डब्ल्यू। और हमने जब इसको सॉल्व किया तो हमारे पास लास्ट में क्या आ गया? X plus Y plus W plus Z, है ना। इनका सम किससे ज़्यादा आ गया? दोनों डायगोनल। अब एक्स को हमने नाम वापस से दे दिया, तो हैंस क्या लिख देंगे? हैंस एक्स मतलब है आपका ए बी, वाई मतलब है बी सी और डब्ल्यू है सी डी और जेड है डी ए। इनका सम किससे ज़्यादा आ गया बच्चों? A C plus B D से। और यही हमको प्रूव करना था। हमारा क्वेश्चन यहाँ पर ये कंप्लीट होता है बच्चों। Okay, thank you, have a nice day.